हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter 4 class 12 determinant का एग्जांपल नंबर 32 देखते हैं क्या है। Show that delta equal to this determinant equal to this. हमें क्या करना है, इस डिटर्मिनेंट को सोल्व आउट करना है और इसके इक्वल प्रूव करना है। इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड डिटर्मिनेंट को राइट हैंड साइड के इक्वल लेके आना है। अब सबसे पहले हम यहां पे देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। अब देखो राइट हैंड साइड पे फोकस करो, यहां पे क्या दे रखा है, x plus y plus z का क्यूब दे रखा है और साथ में एक्स वाई जेड की मल्टीप्लीकेशन दे रखी है। तो हम यहां पे क्या कर सकते हैं, ये हमारी फर्स्ट रो, ये सेकंड रो, ये थर्ड रो है। तो मैं क्या करता हूं, फर्स्ट रो को एक्स से, सेकंड को वाई से, थर्ड को जेड से मल्टीप्लाई कर लेता हूं। तो यहां पे हम क्या करने वाले हैं, आर वन रो के ऊपर ऑपरेशन लगाएंगे X R one, R two row के ऊपर ऑपरेशन लगाएंगे वाई आर टू और आर थ्री रो के ऊपर ऑपरेशन लगाएंगे जेड आर थ्री। इसको अप्लाई कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, डेल्टा इक्वल टू, यहां पे क्या बन गया बच्चों, ये बन गया मेरे पास x y plus z whole square. यहां पे x की इससे मल्टीप्लाई होगी तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर वाई, फिर ये जेड एक्स स्क्वायर। ध्यान से समझना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और थोड़ा सा लेंथी है। इसको y से करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा y x plus z का स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर जेड। नेक्स्ट को जेड से करेंगे तो x z square y z square और z into x plus y का होल स्क्वायर। ये आ गया मेरे पास डिटर्मिनेंट। अब बच्चों देखो, इसको x से मल्टीप्लाई किया, इसको y से, इसको z से। अपने घर का तो राज है नहीं कि हम कहीं भी कुछ भी मल्टीप्लाई करेंगे, तो सेम चीज से हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड भी करना पड़ेगा। पता है ना, कोई भी इक्वेशन में हम कुछ ऐड करते हैं, left hand side equal to right hand side दे रखी है, अगर लेफ्ट साइड टू ऐड किया तो राइट साइड भी टू ऐड करना होता है, लेफ्ट साइड टू से हमने डिवाइड किया तो राइट साइड भी हमें टू से डिवाइड करना होता है। ऐसा करके चलते हैं। सेम काम यहां पे किया है हमने, एक्स वाई जेड से मल्टीप्लाई किया है तो एक्स वाई जेड से ही डिवाइड कर लिया। क्लियर हो गया। अब देखो यहां पे कॉलम, इसके अंदर ध्यान दो, ये कॉलम फर्स्ट है, कॉलम सेकंड है, कॉलम थर्ड है। कॉलम फर्स्ट से हम x को कॉमन निकाल लेते हैं, यहां से y को कॉमन, यहां से z को कॉमन। तो यहां पे क्या करेंगे हम, take x y z common from C one, C two and C three. तीनों कॉलम से हम क्या करेंगे, एक्स वाई जेड को बाहर निकाल लेते हैं। तो बाहर निकालेंगे तो डेल्टा इक्वल टू क्या हो गया भाई, एक्स वाई जेड बाहर आ गया, ये एक्स वाई जेड हमारे पास ऑलरेडी था, अंदर क्या आ गया, यहां से एक्स जा चुका तो y plus Z का होल स्क्वायर, यहां पे बच गया वाई स्क्वायर, ये आ गया जेड स्क्वायर, यहां पे एक्स स्क्वायर, यहां पे एक्स प्लस जेड का होल स्क्वायर और यहां पे जेड स्क्वायर, यहां पे आ गया एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और यहां पे x प्लस वाई का होल स्क्वायर। यहां पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर एक बार तो आपने एक्स वाई जेड से अंदर मल्टीप्लाई कर दी फिर वापस बाहर निकाल दिया। देखो हमने मल्टीप्लाई की थी रोज से, बाहर निकाला है कॉलम से, तो यहां पे इस, इस स्टेटमेंट में और इस स्टेटमेंट में देखो काफी डिफरेंस आ चुका है। स्क्वायर वाली टर्म बन चुकी है हमारी, क्योंकि हमें यहां पे फॉर्मूला क्रिएट करना है। ठीक है भाई, आगे देखते हैं। इससे आगे हम कॉलम पे ऑपरेशन लगाएंगे। क्या कॉलम पे ऑपरेशन लगेगा? C2 पे C2 माइनस सी वन कर लो और C3 पे ऑपरेशन लगा लिया हमने C3 माइनस सी वन। ये क्यों किया है अभी अगले स्टेप में समझ में आ जाएगा आपको। डेल्टा इक्वल टू यहां पे मेरे पास क्या आ गया, जो ये फर्स्ट वाली थी, देखो कि यहाँ पे क्या है, C2 माइनस सी वन करना है, C3 माइनस सी वन, तो C1 कॉलम को हम ऑलरेडी एज इट इज लिख देंगे, y प्लस जेड का होल स्क्वायर, क्योंकि इस पे कोई ऑपरेशन नहीं लगना, वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर इस पे लगाना है। C2 में से C1 को सब्ट्रैक्ट, ये C2 है ये C1 है, तो यहां पे क्या हो जाएगा x square minus y plus z का होल स्क्वायर। फिर C3 माइनस सी वन करना है तो यहां पे भी क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस में y प्लस जेड का होल स्क्वायर। बात समझ में आ गई या नहीं? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। यहाँ पे इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा C2 माइनस सी वन, तो x प्लस जेड का होल स्क्वायर माइनस में क्या करेंगे वाई स्क्वायर, और फिर यहाँ पे y square minus y square क्या हो जाएगा जीरो। फिर यहाँ पे z square minus z square zero, और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा x प्लस वाई का स्क्वायर और माइनस में जेड स्क्वायर। इतनी बात समझ में आई। अब इसको थोड़ा सा खोल के लिखता हूं, ध्यान से देखना। डेल्टा इक्वल टू फर्स्ट कॉलम को एज इट इज लिख लेंगे, y प्लस जेड का होल स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर और ये हमारा हो गया जेड स्क्वायर। ठीक है, आगे चलते हैं। इसको देखो a square minus b square, इसको ए मानू, इसको पूरे को बी मानू, तो क्या होता है a square minus b square, a minus b a plus b, तो ये क्या बन जाएगा बच्चों x minus y plus z और इनटू में x plus y plus z. Similarly यहां पे ये भी हमारा क्या बन जाएगा x minus y plus z और फिर क्या बन जाएगा x plus y plus z. नीचे आ जाओ, ये क्या बन गया हमारा x plus z minus y और x plus z plus y, ये जीरो है, ये भी जीरो, ये क्या बन जाएगा x plus y minus z और x plus y plus z. समझ में आ गया होगा फॉर्मूला कौन सा अप्लाई किया है, a square minus b square का, a plus b a minus b. अब देखो इस वाली से x plus y plus z common आ रहा है, इससे भी x plus y plus z common आ रहा है, और तीनों से हमारा क्या हो रहा है, तीनों से x plus y plus z common आ रहा है, तो यहां पे हम कॉमन ले लेते हैं। तो यहां पे डेल्टा इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, यहां से देखो क्या कॉमन आया हमारा इस वाली कॉलम से x plus y plus z, तो ये आ गया।
इस वाली कॉलम से भी x plus y plus z common आया तो यहां पे पावर क्या हो जाएगी, स्क्वायर। अंदर क्या आ गया, y plus Z का स्क्वायर। यहां पे मेरे पास क्या टर्म बच गई, ये बच गई x minus y plus z, इसको ब्रैकेट के अंदर ले लेंगे। फिर यहां से क्या बच गई, x minus y plus z, इसको ब्रैकेट में, ये चीज ध्यान रखनी है आपको, ब्रैकेट में लेनी है, ये माइनस को अंदर लेके जाओ तो सारी टर्म माइनस कर लेनी है। यहां पे क्या बच गया मेरे पास, वाई स्क्वायर जेड स्क्वायर, यहां पे x plus z minus y और ये जीरो, ये जीरो, और यहां पे क्या बच गया, x plus y minus z. ये टर्म आ गई हमारे पास। इसको नेक्स्ट पेज पे सोल्व आउट करते हैं। इसको मैंने नेक्स्ट पेज पे लिख दिया है और किया क्या है, माइनस साइन को अंदर लेके गया हूं तो माइनस का वाई माइनस का जेड हो गया, ठीक है। सिमिलरली यहां पे क्या माइनस को अंदर लेके गया हूं और ये स्टेप हमने सारे के सारे as it is write down कर दिए। यहां तक आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब सिंपली एक ऑपरेशन लगाना है हमने, क्या करना है, आर वन पे ऑपरेशन लगाते हैं। क्या करेंगे, आर वन में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे are to और आर थ्री को। Are to are three को हमने ऐड करना है और आर वन में से क्या कर देना है, सब्ट्रैक्ट कर लेना है। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, delta equal to x plus y plus z का होल स्क्वायर तो ऑलरेडी है बाहर, अंदर क्या बन गया, ध्यान से देखो, y plus Z का होल स्क्वायर है तो इसको मैं ओपन करूंगा तो y square plus z square plus two y z, इसमें से माइनस करना है हमें, ये are to है ये आर थ्री, इन दोनों को ऐड करके, तो ये माइनस का वाई स्क्वायर माइनस का जेड स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट गया, जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर, तो बचा क्या बच्चों, टू वाई जेड बच गया यहाँ पे। क्लियर है। फिर यहाँ पे इन दोनों को आपस में, इसमें से इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहां पे मेरे पास क्या बच जाएगा, माइनस का टू जेड, यहां पे आ जाएगा माइनस का टू वाई, फिर वाई स्क्वायर, फिर एक्स माइनस, इसको x plus z minus y, फिर जीरो, फिर ये जेड स्क्वायर, फिर ये जीरो, फिर ये x plus y minus z. बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है यहां तक, ठीक है भाई। अब हमें सिंपली एक काम और करना है, हमें क्या करना है, जो कॉलम टू है हमारी उस पर क्या करना है, C two plus C one by y, C one को हमें क्या करना है, वाई से डिवाइड करना है और सी टू में ऐड करना है। और जो हमारी जो थर्ड कॉलम है उस पर क्या करेंगे हम, यहां पे C three equal to C three plus C one by z, ये ऑपरेशन हमें अप्लाई करना है। तो ये ऑपरेशन अप्लाई कर लेते हैं, तो डेल्टा इक्वल टू क्या आ गया, x plus y plus z इसका होल स्क्वायर इंटू यहां पे देखो कॉलम टू और कॉलम थ्री पे ऑपरेशन लगने वाला है, तो ये कॉलम हमारी क्या रहेगी बच्चों, फिक्स रहेगी, तो इसको लगा दो two y z y square z square. यहां पे ऑपरेशन लगा c two plus c one y y, इसको वाई से डिवाइड किया तो टू जेड बच गया, माइनस के टू जेड में से टू जेड गया तो ये क्या हो गया मेरा जीरो, ये हो जाएगा एक्स प्लस जेड हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा मेरे पास जेड स्क्वायर बाय वाई हो जाएगा। फिर ये जीरो, ये वाई स्क्वायर बाय जेड और ये एक्स प्लस वाई। अब देखो दो टर्म हमारी जीरो आ चुकी, ये ऑपरेशन इसी तरीके से लगाना है कि हमारी दो टर्म जीरो हो जाए। अब इसको एक्सपेंड करना बिल्कुल सिंपल हो गया, हम आसानी से इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। Delta equal to x plus y plus z का whole square into two y z, ये कट गया ये कट गया, इसकी इससे मल्टीप्लाई इसकी इससे मल्टीप्लाई, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास x प्लस जेड की एक्स प्लस वाई से multiply, x plus z into x plus y, इसकी इससे करेंगे वाई से वाई कट गया, एक जेड से जेड कट गया, तो क्या आ गया माइनस का वाई जेड, ये ब्रैकेट में, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्या आएगा मेरे हमारे पास x plus y plus z का होल स्क्वायर, ये टू वाई जेड, इसकी x से x के करेंगे तो x square plus x y plus z x, minus में क्या है वाई जेड, ये आ गया मेरे पास। अब ध्यान से देखो बच्चों, ये क्या है मेरे पास x plus y plus z का होल स्क्वायर, बाहर है टू वाई जेड, इसको हम क्या करें, यहां पे कॉमन क्या आ रहा है हमारा, यहां पे मेरे पास जेड वाई है, ये जेड की वाई से जेड वाई से जेड वाई कट गया। यहां से देखो बच्चों x square plus x y से एक्स कॉमन आ रहा है हमारा, तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास x plus y plus z का होल स्क्वायर इंटू में टू एक्स वाई जेड, और अंदर क्या बच गया एक्स प्लस यहां पे वाई आ गया, यही बचा ना मेरे पास। और यहां पे एक टर्म हमने मिस कर दी थी जेड की एक्स से, तो प्लस का जेड एक्स, तो यहां से ये जेड भी आ जाएगा प्लस का जेड। अब देखो x plus y plus z और x plus y plus z का होल स्क्वायर, तो क्या आ गया finally x plus y plus z का होल क्यूब, और इंटू में क्या आ गया two x y z, hence proved. यही चीज हमने प्रूव करनी थी। क्लियर हो गया। चैनल को सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशंस के लिए।